नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पूरो भारती अर्फनमौला खिलारी मोहिंदर अमरनाथ के बारे में आज हम इस खिलारी के बारे में जानेंगे कि कैसे इनों ने सन 83 में भारतीय टिम को चेंपियन बनाने में अपना सयोग दिया मोहिंदर का जन्म 24 सितमबर सन 1950 को पतियाला पंजाब में हुआ था इनके दो भाई हैं सुरिंदर अमरनाथ और राजिंदर अमरनाथ इनके दोनों भाई भी क्रिकेटर रह चुके हैं महिंदर अमरनाथ ने भारतिये क्रिकेट टिम को कई यादगार पल दिया है कभी अपने बल्लेबाजी से तो कभी अपनी गेदबाजी से 24 सितंबर सन 1979 को अस्टेलिया एक खिलाप महिंदर ने अपना टेस्ट परदार पड़ किया इनके नाम 79 टेस्ट मैचों में 4,378 रन और 32 विकेट हैं याथ ही 24 अर्षतक और 11 सतक भी इनके नाम है टेस्ट में इनका बेस्ट स्कोर है 138 रन और 7 जुन 1975 को इन्होंने इंगलेंड के खिलाप अपना वंडे डेब्यू किया इन्होंने भारत के लिए 85 वंडे मैच खेले जिसमें 1924 रन बनाए और इस बीच इनका उसत लगबग 30 दरस्वलों पांच का रहा जिसमें 13 और सतक और 2 सतक सामिल थे इनका टेस्ट में 37 रन देकर 4 विकेट और वंडे में 12 रन देकर 3 विकेट बेस्ट इस्पेल रहा मुहिंदर अमरनाथ सन 83 विशो कप में अपने सांधार प्रदसन के लिए जाने जाते हैं इन्हें फाइनल और सेमी फाइनल में मैन अपड़मेश से समानित किया गया था इंग्लेंड के खिलाफ सेमी फाइनल में इनकी सतिक सीम गेदवाजी नहीं ने डेविट गावर और माइक गuke टिंग के सिस करम के दो अहम विकेट डिला है साथ ही बल्लेबाजी में इन्होंने 46 रन बनाए जिसके कारण इन्हें मैन अब्दमेच चुना गया फाइनल में भी इन्हें मैन अब्दमेच चुना गया क्योंकि बल्लेबाजी में इन्होंने 26 रन का योगदान दिया और भारतिय टीम ने 183 रन का लक्षे खरा किया साट ओबर में बेस्टन्रीश के लिए जो बहुत कम था लेकिन महिंदर अमरनाथ के तीन अहम विकेटों ने मैश का रुक बडल दिया और भारत ने 43 रनों से ये मुकाबला अपने नाम कर लिया इन्होंने फाइनल मैश में साट ओबर में केवल 12 रहनी दिये कर दो दिये